हर किसी को पता है कि सराब पीने से सरीर का नूकसानी नूकसान है लेकिन फिर भी सराब यह की कमी नहीं हो रही बड़े-बड़े सरों में अगर आप चलते फीरते हुए देखेंगे तो सडक पर एक-दो लोग सराब पीकार ज़रूर पड़े मिलेंगे कभी कवा सराब पीने से उतना नुकसान नहीं होता जितना इसे पानी की तरह नियमित रूप पर पीने से होते है अलकॉल खून के जरीए पूरे सरीर में पहुच जाती है जिससे ये सरीर के अंग पर फ्रहाब छोड़ती है अगर आप हफ्ते बर सराब का सेवन करते है तो आपके लिए आने वाला जीवन काफी कठीन बनने वाला है क्योंकि अभी तो साइद आपको काफी मजा राओ होगा लेकिन जब बाद में सराब की बज़े से आपके अंग खराब हो चुके होंगे तब आप ये बात समझेंगे तो आए जानते हैं लंबे समय तक सराब पीते रहने से क्या होता है दोस्तों सराब में कैंसर पैदा करने वाले गुन होते है स्टाडिस में पाया गया कि सिधे तोर पर कैंसर का खत्रा पैदा करते है आप इसको नियमित रूप से पिए या कभी कवार ये सेर और गले, लिवर, स्तन और कोलोरेक्टल आधी कैंसर को वड़ावा देते है बिटिमिन B12 तंत्रीकाव और रक्त कसियाव को सौस रखने का काम करते है और नार्ब्स के कुछ तत्यों की रचना में स्वयाग होता है सराब B12 के लेवल को घटा दिती है और उसका कम निर्वान करती है इससे पूरू से में इनफार्टिलिटी या सिक्सिवल डिसफंक्शन की समस्य हो सकती है सराब पिने से हमारी आते कमज़र हो जाती है जिससे वो केलसियार्म और बिटिमिन D अवसेसिन नहीं कर पाता इन जरूरी मिनेरल्स की कमी के वज़े से हड्डिय पर बहुत ही बुरा असर पड़ता है सराब को ज्यादा पिने से सिरोसिस हो जाते है जिससे लिवर में घाव हो जाते है और वो ठीक से कम नहीं कर पाता इससे इनसान की मृत्तु भी हो सकती है दूस्तो सराब दिमाग से निकलने वाली हर्मन लेवल को कम कर देती है ये वो ही हर्मन होता है जो हमें अच्छा मैसुस करवाते है सराब कुछ देर के लिए तो मूट को बहतर बनाती है लेकिन बाद में ये हमें अबसात के घेर में ढखल देती है लंबे समय तक सराब पीने से दिमाग सोचने समझने की समता खो बैटते है इसके अलबाद डिमनेसिया नामक बिमरिया हो जाती है जिसमें लोग अपने याददास धिरे-दिरे खोने लगते है ज्यादा मत्र में सराब का सेवन बीर्ये को नुकसान पहुचते है इससे स्प्राम की क्वालिटी घड़ जाती है साती इससे हर्मन का संतुलिद भी विकड़ जाते है जिससे सुक्रानोव पर बुरा असर पढ़ते है रिसार्च के मद्धम से पता चला है कि ज्यादा सराब के सेवन से दिल की मासपेसिया कमजोर पढ़ने लगती है जिससे हरिदय तक पहुचने वाला रख सही गती से उस तक नहीं पहुच पता इसके लबा उससे हर्ट अटक, स्ट्रोक और हाई बलड प्रिसर भी हो सकते है तो फ्रेंट्स इस वीडियो में आपने जाना कि रोज सराब पीने से हमारे सरेड़ में क्या-क्या होते है अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो आप हमें कॉमेंट करके जरूर पूछे वीडियो को प्लीज लाइक करे और सब के साथ स्यार करे और आप हमारे हिल्थ इंफर्वेशन यूटूब चैनल को प्लीज सब्स्राइब करे